हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू क्रेजी जी का ट्रिक दोस्तो हली मैं 69th National Film Awards 2023 की घोशना की गई या फिर जो 69th राष्ट्री फिल्म पुरुसकार है इनकी घोशना की गई और जो ये घोशना की गई है तो वर्ष 2021 की घोशना की गई है आपको याद रखना है ठीक है कोई कोई जो National Film Awards पिछली वार दिये गए थे तो वो 2020 के विजिताओं को दिये गए थे और इस वार 2021 के विजिताओं की घोशना की गई है ठीक है तो आज की वीडियो लेक्चर में हम National Film Awards को डेटेल में डिस्कस करेंगे इसके हम हिस्टरी को भी जानेंगे ठीक है सारी शीज़े डेट पुरुसकार हैं तो यह 69 थे इसका संस्करण या फिर एडिशन था तो यहां से भी कुश्चन आ जाता है और जो यह पुरुसकार दिये गए हैं तो 2021 के विजेताओं को दिये गए हैं तो याद रखना है चलिए तो तो राष्ट्री फिल्म पुरुसकार का जो एक इतिहास है उसको भी हम समझ लेते हैं तो देखी जो राष्ट्री फिल्म पुरुसकार हैं ठीक है यह देश के सबसे प्रतिष्ठित कारिक्रमों या फिर पुरुसकारों में से एक हैं ठीक है जो की भारस सरकार के दोरा दिये जाते हैं और इनकी जो इस्थापना हुई थी वो 10 अक्टूवर 1951 में हुई थी आपको याद रखना है ठीक है काफी महत्तपूर है अब इनकी इस्थापना 1951 में तो हो गए थी शुरुवात 1951 में तो हो गए थी लेकिन पहली वार इ वित्रित किये गए थे तो आपको याद रखना है ठीक है उस समय यदि हम सूचना प्रशारण मंतरी की बात करें तो बेवी केसकर जो थे वो समय सूचना प्रशारण मंतरी थे हमारे भारस सरकार में ठीक है और उस समय जो राश्टरी पुरुसकार या फिर नैशनल पुरु याद रखना है ना और देश की सुतंदता के बाद कलाकारों को प्रोचसाहित करने के लिए जो आर्टिस्ट होते हैं उनको प्रोचसाहित करने के लिए इसकी सुरुआत की गई थी यह वाद आपको याद रखना है और इन पुरुसकारों को स्टार्ट करने का मकसद क्या था क जो film industry है इसमें अच्छा कारी किया जा सके और इसमें जो आर्टिस्ट हैं जो ये फिल्म बनाते हैं उनको प्रोचसाहित किया जा सके ठीक है तो इसके पीछी ये उद्देश्य था आपको याद रखना है ठीक है अब जो ये award किसके दौरा दिया जाता है तो इसको भी कर दिये जाते हैं आपको याद रखना है हाली में हम बात करें president की तो द्रोपदी मुरमूजी president है राष्ट पती है भारत की जन जगदीब धनकर जो है ये उपराष्ट पती है अनुराक ठाकुर सूचना प्रसारण मंतरी है ठीक है तो याद रखना है इनमें से कोई भी वक कमल दिये जाते हैं रजत कमल दिये जाते हैं तो यह सारे चीजें विद्रत की जाती है और कुछ जो अवार्ड होते हैं सेलेक्टिड अवार्ड होते हैं उनमें नगत पुरुसकार भी प्राइज मनी के रूप में यहाँ पर दिया जाता है ठीक है जबकि कुछ जो अवार्ड होते हैं इसमें सिर्फ मैडल ही दिया जाता है तो यह अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से प्राइज मनी और यह जो सुर्ण कमल और रजट कमल है यह दिये जाते हैं उतना तो सबसे पहली वार 1954 में नैशनल फिल्म अवर्ड दिये गए थि तो सर्वसिष्ट फिल्म के लिए राश्ठपती का जो सुर्ण पदक है वो प्राथी फिल्म स्यामची आई को दिया गया था तो यह एक महत्वपूर्ण पॉइंट हो जाता है चुकि सबसे पहली फिल्म थी स्यामची आई जिसको नेशनल फिल्म आवार्ड से सर्वसिष्ट फीचर फिल्म का आवर्ड दिया गया तो यह important पॉइंट है आपको याद पॉइंट है और पहली वार्ड सर्वसिष्ट अभीनेत्री पॉर्षकार दिया गया था तब और वसी कहलाने वाले के लिए तो यह कुछ अन्य डेटेल भी आपको याद रखना है चुकि तो देखिए यहां से अक्सर एक्जाम में कॉश्चन आ जाते हैं कि पहली फीचर फ पॉर्षकार हैं इनको भी हम देख लेते हैं कि इस वार किन-किन व्यक्तित्व को या फिर हस्तियों को आर्टिस्ट को इस पॉर्षकार से सम्मानित किया गया है तो जो अभी मैंने पॉइंट आपको बताया था वो याद रखना है कि जो 69th राश्ट्री फिल्म आवार्ड ह होती है जो कि आर्टिस्ट को ये पुरुसकार दिये गए हैं जिन भी फिल्म को ये पुरुसकार दिये गए हैं तो उसमें एक महत्वपूर्ण भूमी का निवाते हैं ये वक्तित उनको ही हम ज्यूरी बोलते हैं तो यतेंद्र मिश्रा, केतन महता, नीरज सिखर, वसंत तो ये सभी 69 जो राष्ट्री फिल्म अवार्ड से इसके जूरी थे तो इनको यवारे में थोड़ा सा आपको याद रखना है अब हम एक एक करके जितने भी ये अवार्ड दिये गए हैं उनको हम डिसकस करते हैं तो सर्वसरिष्ट फीचर फिल्म की हम बात करें तो रॉके अभीनेता इसमें कौन थे ठीक है इसका आप कमेंड वॉक्स में जरूर आंसर दीजे अगला है सर्वसरिष्ट अभीनेता या फिर बैस्ट एक्टर तो बैस्ट एक्टर का आवार्ड अलु अर्जुन को दिया गया है पुश्पा मूवी के लिए चर्चित मूवी थी जब मूवी आई थी तो इसको भी आपको याद रखना है सर्वसरिष्ट अभीनेत्र की बात करें तो आलिया भट को गंगुवाई काठिया वार्ड के लिए दिया गया है देखिए इस बार के जितने भी आवार्ड हुए हैं उन सभी में सर्वसरिष्ट अभीनेत्र के लिए फिल्म फैर की बात करें, चाहे आप धादसाफवाल के अंतराश्ट्री पुरुसकारों की बात करें, तो ये काफी महत्वपूर्ण और कॉमन है, आपको याद रखना है, ठीक है इसके लावा क्रती शैनन को भी मीमी के लिए सर्वस्रिष्ट अभी नित्री का अवार्ड दिया गया है, ठीक है तो ये दोनों के नाम आपको याद रखना है आगे बात कर लेते हैं, सर्वस्रिष्ट निर्देशक की एदि हम बात करें, तो निखिल महाजन को गोदावरी के लिए सर्वस्रिष्ट निर्देशक के रूप में चुना गया है तो यहां से यह question definitely आ सकता है तो राश्ट्री एक्ता पर बेस्ट फीचर फिल्म के लिए नर्गिस दत्पुरुसकार किसे दिया गया है तो दा कास्मीर फाइल्स को दिया गया है यह important है आप अच्छे से note down कर लेना तो पंकस त्रिपाथी को मीमी मूवी के लिए मिला है तो पल्लवी जोशी को दिया गया है यह सब आपको याद अगना है अभी हम इसके MCQs को भी solve करेंगे कि कैसे question exam में आ सकते हैं सर्वसरिष्ट हिंदी फिल्म के दिया हम बात करें तो अनुदाद दा resonance को दिया गया है तो यह सारे पुरुसकार आपको याद रखना है सर्वसरिष्ट संपून मनुरंजन प्रदान करने वाली फिल्म की बात की जाए तो RRR को दिया गया है सर्वसरिष्ट म्यूजिक डिरेक्शन की हम बात करें तो देवी स्रिपशाद को दिया गया है पुषपा के लिए सर्वसरिष्ट मेल प्लेवेक्शन की बात करें तो काला बहराओजी को दिया गया है RRR के लिए सर्वसरिष्ट फीमेल प्लेवेक्शन की बात करें इसके लवर सिनेमा पर वैश्ट पुस्तक का जो एक आवार्ड दिया गया है तो वो दिया गया है राजीव विजयकर की बुक है Music by Lakshmi Kanth प्यारेलाल The Incredibly Melodious Journey by राजीव कुमार इसको दिया गया है तो ये बात भी आपको याद रखना है ठीक है तो ये कुछ डिटेल थी है तो कुछ महत्रपूर्ण आवार्ड मैंने आपको डिसकस कराया है इसके बाहर आपका कोई question नहीं जाएगा तो इनको ही आप अच्छे से पढ़ लेना पहले question की ओर चलते हैं और कुछ हम MCQs भी यहाँ पर डिसकस कर लेते हैं जहां से exam में question आ सकते हैं तो पहला है सर्वसिष्ट अभीनेता का पहला राश्टरी फिल्म पुरुसकार किसे मिला था तो उत्तम कुमार को मैंने आपको बताया था 1967-68 में है ना सर्वसिष्ट अभीनेता या फिर एक्टर का पुरुसकार था उत्तम कुमार को मिला था यह आपको याद रखना है ठीके तो अगला कुशन है राश्टरी फिल्म पुरुसकार 2030 कौन सा राश्टरी फिल्म पुरुसकार है तो 69 है ना 69 फिल्म पुरुसकार है नेशनल फिल्म आवार्ड है तो यह संसकर्ण इसका 69 है आपको याद रखना है इसका जो एडिशन है वो 69 है आपको याद रखना है अगला किस फिल्म को वर्ष 1954 में सर्वसरिष्ट फिल्म का खिताब दिया गया था तो स्यामची आई है ना एक मराइठी मूवी थी जिसको सबसे पहले 1954 में 1953 के जो अवर्ड दिये गए थे तो स्यामची आई को दिया गया था ये भी मैंने आपको डिसकस कराया है चली अगला कोशन है राष्टरी फिल्म पुरुसकार किसके दौरा प्रदान किये जाते हैं तो इसका अंसर हो जाएगा A और B दोनों मैंने आपको बताए था उपराष्टपती राष्टपती और जो सूचना प्रशारण मंतरी होते हैं इनमें से कोई भी जो नैशनल फिल्म आवार्ड होते हैं वो वितरित कर सकते हैं तो इसका अंसर A और B हो जाएगा आपको याद रखना है ठीक है चली अगला कोशन है भारत में राष्टरी फिल्म पुरुसकारों की शुरुआत कब की गई थी तो वर्स Rep. 1951 में राष्टरी फिल्म पुरुसकार और फिर नैशनल फिल्म पुरुसकारों की शुरुआत की गई थी यह में आपको भी डिस्कस कराया था और उस समय राजकी फिल्म पुरुसकारों के नाम से इनको जाना जाता था लेकिन पहली वार इनको विद्रिद कप किया गया था तो 1954 में पहली वार इनको विद्रिद किया गया था ये सारी डिटेल में आपको डिसकस कराई थी चलिए अगला कोशन है 69th राष्ट्री फिल्म पुरुसकारों में best feature film पुरुसकार किसे दिया गया है तो काफी महत्पूर्ण है राष्ट्री जो मूवी आई थी काफी अच्छी मूवी थी तो इसको ही 69th राष्ट्री फिल्म पुरुसकार से best feature film का आवर्ड दिया गया है आपको याद रखना है 69th राष्ट्री फिल्म पुरुसकारों में तो नर्गिस दत्त को तब उर्वशी कहलाने वाले के लिए पहली वार या फिर first actress के रूप में 1967-68 में इस पुरुसकार से सम्मानित किया गया था ठीक है तो ये वाद भी आपको याद रखना है अगला कोशन है किसे हाले में 69th राष्ट्री फिल्म पुरुसकारों में Best Hindi Feature Film का आवर्ड दिया गया है तो इसकांसरोजा का Best Hindi Feature Film के रूप में सरदार उधम सिम को इस पुरुसकार से सम्मानित किया गया है अगला कोशन है किस अभिनेतरी को 69th राष्ट्री फिल्म पुरुसकारों में Best Actress अभिनेतरी का आवर्ड दिया गया है तो आलियवट और करती सेनन है ना दौनों को संयुक्त रूप से इस पुरुसकार से सम्मानित किया गया है आपको याद रखना है अगला कोशन है 69th राष्ट्री फिल्म पुरुसकारों में सर्वस्रिष्ट बाल फिल्म का पुरुसकार किसे दिया गया है तो गांधी एंड कंपनी को इस पुरुसकार से सम्मानित किया गया है अगला और आज का लाश्ट कोशन है 69th राष्ट्री फिल्म पुरुसकार में सर्वस्रिष्ट निर्देशक का आवर्ड किसे मिला है तो इस कांसल हो जागा निखिल महाजन को 69th राष्टरी फिल्म पुरुसकार में सर्वस्रिष्ट निर्देशक का आवर्ड दिया गया है तो ये बात भी आपको याद रखनी है ठीक है चलिए तो ये बच्चो आज हमने नेशनल फिल्म आवर्ड को डिटिल में डिसकस किया है ठीक है इसकी मैंना आपको हिस्ट्री भी डिसकस कराई है और जो महत्वण आवर्ड है ऐसे तो बहुत सारे आवर्ड दिये जाते हैं आप सब को याद भी नहीं कर सकते तो जो महत्वण आवर्ड है जहां से एक्जाम में कुश्ण आ सकते हैं वो सभी मैंना आपको डिसकस करा दी हैं आइ थिंक आपको चीजें सबंज में आए होंगी ठीक है तो फिलाल आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही यदि वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें इसके लिए अपने दोस्तों के साथ शेयर जरू करें मिलिंग अगली बहतर लेक्चर में तब तक अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए बाई बाई टेक केर जहन